नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों, स्वागत है आप सभी का GURUJI WORLD EXAM STUDY platform में। राष्ट्रहित में शिक्षा, this is Dheeraj Dwivedi from GURUJI WORLD। दोस्तों आज का यह वीडियो टॉप लेवल का वीडियो साबित होगा, बोले तो शॉर्ट मैराथन, जिसमें हम बायोलॉजी की पहली क्लास करेंगे और बेस मजबूत ही नहीं होगा, यहां तक कि टॉप लेवल तक आपको ले चलेंगे, यानी जीरो से पढ़ेंगे, पूरी बायोलॉजी को पाँच से छह पार्ट में खत्म कर डालेंगे। तो आज से पेन उठाइए और कॉपी उठाइए और बायोलॉजी का जो एग्जाम की दृष्टि से सारे क्वेश्चंस धुआं धुआं हो जाने वाले हैं, ठीक है ना। चलिए स्टार्ट करते हैं। और पूरा दोस्तों यहां पर हम आपको बता दे रहे हैं एनसीईआरटी पैटर्न पर आधारित होगा ये क्लास, पूरी तरीके से कुछ नहीं छोड़ेंगे। आपको स्लाइड दिखा देते हैं सबसे पहले कि हमको पढ़ना क्या है, किस तरीके से हम चीजों को वर्गीकृत करेंगे, सारी चीजें हम बेहतरीन तरीके से आज स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है ना। अ, मोनेरा क्या होता है, प्रोटिस्टा क्या होता है, अ, प्राकैरियोटिक क्या, क्या होता है, यूकैरियोटिक क्या होता है, ये सारी चीजें अपन डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। देखिए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं जीव विज्ञान की। जीव विज्ञान एक्चुअल में आया कहां से, कौन-कौन सी स्टार्टिंग में इसकी पुस्तकें हैं, जनक कौन था, शब्द किसने दिया, ये सबसे बहुत महत्वपूर्ण बनता है आपको जानने के लिए। तो देखो एक्चुअल में क्या था कि बायोलॉजी, बायोलॉजी दो शब्दों से मिलकर बना है, बायो प्लस लॉजी। अब ये बायोलॉजी का मतलब क्या होता है, जो ग्रीक शब्द है ना, ग्रीक का मतलब यूनान, यूनान के लोगों के यहां जो भाषा थी वो थी ग्रीक, ठीक है। तो वहां पर क्या था, इस वायो को वायोस कहा गया और लॉजी को लोगोस कहा गया। आप सभी जानते हो कि जिसमें लॉजी लगा होता है वो क्या होता है, वो स्टडी होता है। स्टडी बोले तो क्या, जैसे हिमेटोलॉजी रक्त का अध्ययन, ऑर्निथोलॉजी पक्षियों का अध्ययन, सिस्मोलॉजी भूकंप का अध्ययन, है ना। जब भी किसी वर्ड में लॉजी लग जाएगा तो वो स्टडी हो जाता है, अध्ययन हो जाता है। हम किसके बारे में अध्ययन करेंगे ये पहला वर्ड बताता है। जैसे यहां पर हम बायो के बारे में अध्ययन करेंगे तो बायो का मतलब है यूनान के अर्थ में, ग्रीक भाषा में बायोस। बायोस का अर्थ होता है लाइफ, यानी हम लाइफ की स्टडी करेंगे। जितनी भी, जितने भी चीजें हैं, लाइफ का मतलब पेड़ पौधे हो सकते हैं, जीव जंतु हो सकते हैं, कीड़े मकोड़े हो सकते हैं, उन सभी की लाइफ का अध्ययन ही क्या है सर, बायोलॉजी, जिसको अपन भारतीय हिंदी में क्या कहते हैं, जीव विज्ञान कहते हैं। जीव विज्ञान नहीं दिया यूनानी ने, किसी ने नहीं दिया, अपन ने दिया है, हम भारतीयों ने दिया है। उन्होंने बायोस प्लस लोगोज बायोलॉजी यानी लाइफ, स्टडी ऑफ लाइफ की बात करते हैं, जीवन की स्टडी, ठीक है। कोई दिक्कत, कोई डाउट नहीं होना चाहिए।
अब बात करते हैं जीव विज्ञान के पिता किसे कहते हैं या जीव विज्ञान को देने वाला कौन है, जीव विज्ञान शब्द किसने दिया है, दोनों में फर्क है। अब लिखेंगे अगला पॉइंट दोस्तों, 1801 ईस्वी में प्रथम जीव विज्ञान यानी सबसे पहले जीव विज्ञान शब्द का प्रयोग किसने किया था? लैमार्क ने। लैमार्क, लैमार्क के साथ कौन आता है? ट्रेविनेरस आते हैं, ठीक है ना। अब इस चीज को आपको याद रखना है कि अगर ये ऑप्शन में मिले तो यहीं तक सीमित है, अगर दोनों ऑप्शन में मिले तो दोनों मार दीजिएगा, लेकिन नाम किसका इंपॉर्टेंट है? इनका, लैमार्क का याद रखना है और कोई समस्या नहीं होनी चाहिए। लैमार्क और ट्रेविनेरस की बात करें तो इन दोनों नामों को भूलेंगे नहीं। लेकिन ध्यान दीजिए मैं क्या कह रहा हूं, शब्द का प्रयोग, इस बायोलॉजी का, इस जीव विज्ञान का शब्द दिया है, शब्द बोले तो केवल शब्द कि भाई ये ये इसमें होता है, इसके आगे स्टडी नहीं करी है। जीव विज्ञान शब्द का किसने दिया है, क्या किया प्रयोग किसने किया है? लैमार्क ने किया है। ये चीज आपको याद रखनी है। अब बात कर लेते हैं, क्या पितामह भी लैमार्क हैं? जी नहीं। अब हम आगे चलते हैं अगली स्लाइड में। देखिए दोस्तों, जीव विज्ञान एक्चुअल में है क्या? जीव विज्ञान विज्ञान की वह शाखा है जिसके अंतर्गत जीवों का अध्ययन किया जाता है। जीवों का अध्ययन किया जाता है। मैंने आपसे बोला है, हम जब लाइफ की स्टडी करते हैं, स्टडी ऑफ लाइफ की बात करते हैं दोस्तों, यानी कोई भी हो सकता उसमें छोटा कीड़ा से लेकर अपन बड़े जानवर तक की बात करेंगे, पौधे से लेकर हम जीव जंतु की बात करेंगे, ठीक है। अब बात आती है कि इसके पितामह कौन है, तो जीव विज्ञान शब्द को देने वाले लैमार्क हैं। जीव विज्ञान का पितामह किसे कहा जाता है? गाइस अरस्तु को कहा जाता है। ये बात इंपॉर्टेंट फैक्ट में लिख लो। दोनों इंपॉर्टेंट फैक्ट क्या हैं एक साथ में आपको लिख लेना है। हर बहन हर भाई से बस इतना कहना चाहेंगे कि नोट्स तैयार करना, हम किसी भी तरीके से किसी भी वक्त आपसे नोट्स मांग सकते हैं। और उनके टेलीग्राम की बात करें, पीडीएफ की बात करें, वो टेलीग्राम पे प्रेषित करेंगे। किसी भी बच्चे से मैं बोलूँगा कमेंट बॉक्स में मुझे इस बच्चे से नोट्स चाहिए और आपको हम नंबर दे देंगे, आपसे नोट्स ले लेंगे। इसलिए नोट्स जरूर बनना है, ठीक है ना। जी हाँ। अरस्तु के अनुसार जीव विज्ञान को दो भागों में बांटा गया है। अब बताइएगा कि अरस्तु ने कौन से दो भागों में बांटा है। अब ध्यान दीजिएगा कि अरस्तु ने दो भागों में बांटा है, जूलॉजी को और बॉटनी को। आपने खूब पढ़ा होगा, ठीक है ना। तो इस चीज को और हम अच्छे तरीके से गहन अध्ययन से पढ़ लेते हैं। जीव विज्ञान के दो प्रकार कौन से भाई? एक है जंतु विज्ञान और एक है वनस्पति विज्ञान। जंतु विज्ञान को इंग्लिश लैंग्वेज में कहते हैं जूलॉजी और वनस्पति विज्ञान को हम कहते हैं बॉटनी। अब बात आती है कि हमने ऊपर जीव विज्ञान शब्द के जनक देखे हैं लैमार्क, जबकि जीव विज्ञान के जनक अरस्तु।
अरस्तु ने जीव विज्ञान को कितने भागों में बांटा है? दो भागों में। कौन कौन सी? एक है जंतु विज्ञान, दूसरी है वनस्पति विज्ञान। अच्छा, जंतु विज्ञान के जनक कौन है? तो जंतु विज्ञान के जनक हैं अरस्तु महोदय, और वनस्पति विज्ञान के जनक कौन है? थियोफ्रेस्टस साहब। अब यहां से तीन से चार क्वेश्चन बनेंगे, बड़ा ध्यान से समझिएगा। देखिए, जंतु विज्ञान आपको नाम से ही पता चल रहा होगा, जहां पर हम जीवों और जंतुओं का स्टडी करते हैं। और बॉटनी में क्या होता है कि जहां पर पेड़ पौधों का अध्ययन किया जाता है, ठीक है ना। इस चीज को आप समझें, जीव विज्ञान जो बायोलॉजी होती है उसमें सभी आ जाते हैं। अगर बायोलॉजी को डिवाइड कर दें तो जूलॉजी और बॉटनी निकलता है। जूलॉजी में हम जीव जंतु एनिमल्स का अध्ययन करते हैं, स्टडी करते हैं, और बॉटनी में हम क्या करते हैं, पेड़ और पौधों का, प्लांट्स की बात करेंगे, पादप की बात करेंगे, स्टडी ऑफ प्लांट्स की बात करेंगे। I am right. अब बात आती है कि जनक कौन है, तो जंतु विज्ञान के हैं अरस्तु और वनस्पति विज्ञान के हैं थियोफ्रेस्टस। ये हर बच्चे को पता है, लेकिन बच्चा मात खा जाता है जब क्वेश्चन में पूछा जाता है कि लाइफ ऑफ ट्री किसकी पुस्तक है। समझिएगा, लाइफ ऑफ ट्री किसकी पुस्तक है, एग्जाम में पूछा गया है कई बार, बहुत बार पूछा गया है। हिस्टोरिका प्लेंटरम किसकी पुस्तक है, हिस्टोरिका एंटिनम किसकी पुस्तक है। आइए जानते हैं इनकी पुस्तकों के बारे में। तो हिस्टोरिका एनिमेटम की बात करें तो यह है अरस्तु के द्वारा लिखित है। क्वेश्चन में कई बार पूछा जाएगा कि हिस्टोरिका एनिमेटम किसकी पुस्तक है, तो अरस्तु की है। और इसी के तहत ये एनिमल यानी एनिमल की बात करेगा, जंतु की बात करेगा, एनिमल्स की बात करेगा। लेकिन थियोफ्रेस्टस की जो पुस्तक है उसमें भी हिस्टोरिका है। अब हिस्टोरिका प्लांट्रम, ये प्लांट्रम क्या है? प्लांट से बना हुआ प्लांट्रम। और ये प्लांट दोस्तों होता है, पादप होते हैं, पेड़ पौधे होते हैं। Life of tree, life of tree किसकी है? तो लाइफ ऑफ ट्री भी हमारी थियोफ्रेस्टस साहब की है, और एक है लॉस्ट कॉज ऑफ ट्री, ठीक है ना। ये भी हमारी तीन पुस्तकें हैं थियोफ्रेस्टस साहब की। तो इन चीजों को आपको याद रखना है, गलती नहीं करना है। गलती हो जाए तो फिर गलत हो जाएगा, सत्यानाश हो जाएगा क्वेश्चंस पेपर में। क्लियर है? तो इसलिए पूरा पढ़ेंगे, डीप पे पढ़ेंगे और डीप को छोड़ेंगे नहीं। चलिए अब देखिएगा दोस्तों, यहां पर क्या हुआ, एक समस्या आ गई। समस्या ये आ गई कि भाई इसको वर्गीकृत तो कर दिया था अरस्तु साहब ने। अब अरस्तु साहब ने वर्गीकृत किया था, लेकिन जीवधारियों का वर्गीकरण कैसे हो? तो उस वर्गीकरण के लिए एक वर्गीकरण सिद्धांत आया जिसको टैक्सोनॉमी सिद्धांत कहा गया। अब यहां से क्वेश्चन बहुत बने कि टैक्सोनॉमी सिद्धांत किसने दिया है।
ठीक है ना। तो इस टैक्सोनॉमी सिद्धांत के लिए हम कहीं ना कहीं कह सकते हैं कि इस सिद्धांत को मुझे पढ़ना पड़ेगा, इसमें है क्या। अब टैक्सोनॉमी आपको यहां पर हेडिंग डालनी है, तो समझिएगा इस चीज को कि जंतु विज्ञान की वह शाखा जिसमें अलग-अलग प्रकार के जीवों का नामकरण करके उनको अलग-अलग समूह में बांट दिया गया, टैक्सोनॉमी सिद्धांत कहलाया। यानी बोला कि इस जीव को हम इस फेज में रख देते हैं, व्यक्ति को हम इस फेज में रख देते हैं, प्लांट को हम इस फेज में रख देते हैं, ग्रुप्स बना दिए उनके। समझ गए ना मेरी बात? ग्रुप्स बना दिए। उन ग्रुप्स में कहा कि ये भाई ये अलग रहेगा, ये प्लांट अलग रहेंगे, जीव जंतु अलग रहेंगे, कीड़े मकोड़े अलग रहेंगे, मनुष्य अलग रहेगा। तो ये टैक्सोनॉमी सिद्धांत दिया किसने है? 1735 में कैरोलस लीनियस की बात करेंगे, यहां पर गलत लिखा है कोई बात नहीं, लीनियस आपको याद रखना है, लीनियस, ठीक है ना, ये आपको याद रखना है लीनियस वाला। लीनियस ने अपनी किताब सिस्टेमा नेचुरी, बहुत बार पूछी गई, very very most important point है, इस चीज को नोट नोट डाउन करें तुरंत कॉपी में। क्वेश्चन में पूछा गया है कि सिस्टेमा नेचुरी किसकी पुस्तक है, तो रिटर्न बाय लीनियस। इन्होंने इसमें बताया है कि 4000 से ज्यादा जीवों का हम वर्गीकरण कर रहे हैं, हम ग्रुप्स बना रहे हैं कि कौन सा चीज कहां पर रहेगा। हम आज इस वीडियो में उनको थोड़ा सा ट्रिक के माध्यम से भी अभी सीखेंगे अगली स्लाइड में। इसलिए इन्हें वर्गीकरण का पितामह भी कहा जाता है। तो क्वेश्चन में आपको याद रखना है कि जीवधारियों का वर्गीकरण किसने किया है बायोलॉजी में, तो लीनियस साहब ने किया है। टैक्सोनॉमी सिद्धांत किसने दिया है? लीनियस साहब ने दिया है। वर्गीकरण का सिद्धांत किसने दिया है? लीनियस साहब ने दिया है। वर्गीकरण का पितामह किसे कहा जाता है? लीनियस साहब को कहा जाता है। कोई डाउट नहीं होना चाहिए। और एक क्वेश्चन कि सिस्टेमा नेचुरी किसकी पुस्तक है, तो दोस्तों लीनियस साहब की है, बहुत बार पूछा गया क्वेश्चन है। लीनियस ने जीवों की द्विनाम पद्धति, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट, इस पॉइंट को याद रखें कि द्विनाम पद्धति दिया है या त्रिनाम पद्धति दिया है या द्विनाम पद्धति किसने दिया है, तो आपको ऑप्शंस में क्लिक करना होगा, लीनियस ने दिया है। इस स्लाइड में सबसे ज्यादा क्वेश्चन बनेंगे, जो स्लाइड आप देख रहे हो ये वाली पूरी स्लाइड, क्लियर है, याद रखिएगा। अब आइए जानते हैं यहां पर कुछ हम ट्रिक्स है जान लेते हैं कि भाई ये बताओ कि जो वैज्ञानिक नाम है टैक्सोनॉमी के तहत, जो मनुष्य का वैज्ञानिक नाम है वो सभी जानते हैं, लेकिन हम कुछ ऐसे वैज्ञानिक नाम है जो जानेंगे, जानने की कोशिश करेंगे जो एग्जाम में हमेशा एक क्वेश्चन मिल जाता है, जो एग्जाम की दृष्टि से इंपॉर्टेंट ही नहीं बल्कि टॉप लेवल के क्वेश्चंस में शामिल होता है। चलिए हम कुछ ट्रिक लगाते हैं, जहां पर ट्रिक लगेगी वहां पर लगा लेंगे, नहीं लगेगी कोई बात नहीं। अब देखिए सबसे पहला हम लेते हैं मनुष्य।
मनुष्य का जो वैज्ञानिक नाम होता है, साइंटिफिक नेम होता है होमोसेपियंस। क्या कोई दिक्कत है इसको याद करने में? अरे यार ये बताओ कि ह्यूमन का मतलब है, ह्यूमन से मतलब आप समझ सभी जानते हो कि ह्यूमन से बना हुआ है होमो, और उससे सेपियंस की बात सभी बच्चे जानते हैं मनुष्य का, क्योंकि अपन लोग की प्रजाति है, अपन लोग किस प्रजाति से हैं ये भूलना नहीं है, इसमें कोई ट्रिक नहीं लगाऊंगा। अरे ह्यूमन से होमो कर देना है, होमो से ह्यूमन कर देना है। दूसरा क्या है, मेढक। मेढक का क्वेश्चन में आएगा और कई बार पूछा गया है, आपने अपने एग्जाम के अगर सॉल्व किए होंगे क्वेश्चन पेपर लास्ट ईयर के, उसमें पूछा था कि फ्रॉग का, मेढक का वैज्ञानिक नाम क्या है, तो राना टिग्रीना। ट्रिक क्या है? ट्रिक ये है दोस्तों कि मेढक क्या करता है, मेढक टर्र टर्र बोलता है, तो हम ये कह सकते हैं टिग्रीना, इसमें टी आर आ रहा है, देखो टी आ रहा है, आर आ रहा है, ठीक है ना जी हाँ। बिल्ली की बात करेंगे तो फेलिस डोमेस्टिका होता है। फेलिस डोमेस्टिका में अगर देखिए बिल्ली कोई भी चीज को क्या करेगी, फैला देगी। भाई दूध रखा है यार, क्या कर देगी, फैला देगी, पक्का फैला देगी। कोई दिक्कत है, याद हो जाएगा ना, हमें वहां पर रटना नहीं है, हमें देखना है कि अरे सर ने ये बताया था, तुरंत आप ऑप्शन देखोगे टिक कर दोगे कि सर फेलिस आया है, बिल्ली आया है, मतलब फैला देगी, तुरंत आंसर हो जाएगा, याद हो जाएगा। अब देखिए गाय का बात करें तो यहां पर देखिएगा गाय का, गाय काऊ बॉस इंडिकस, सबसे ज्यादा गाय कहां पर है सर, इंडिकस, इंडिया में। और गाय क्या है अपने आप, बॉस मानी जाती है, क्लियर है, यानी सभी जानवरों में क्या है, बॉस है। मक्खी की बात करें, मक्खी माशुका डोमेस्टिका, माशुका की बात करें दोस्तों, आप मक्खन पर देखिए मक्खी बैठती है, है ना, मक्खन पर क्या बैठती है, मक्खी बैठती है, ये आप याद रख लीजिएगा। आम मैग्नीफेरा इंडिका, मैग्नीफेरा इंडिका, इसको याद करने की जरूरत ही नहीं है। आम की बात मैंगो से बना हुआ है, मैंगो यहां पर भी आपको देखने को मिल जाएगा। इंडिया में सबसे बेस्ट फलों में क्या है, मैंगो है। इंडिया में सबसे बेस्ट फलों में क्या है, मैंगो है। धान की बात करेंगे, धान राइस, राइस का साइंटिफिक नेम क्या है, वैज्ञानिक नेम क्या है, ओराइजा सटाइवा। ओराइजा का मतलब और आजा, और आजा भैया, और आजा, मतलब इतना धान होता है। भारत में सबसे ज्यादा क्या खाया जाता है, धान। सबसे ज्यादा भारत में क्या खाया जाता है, धान। कभी गलती से चावल मत मार देना जीके के क्वेश्चन में, क्योंकि आप अगर ध्यान दीजिएगा कि आप अगर खाते हो, जो है गेहूं खाते हो तो सब थोड़ी ना खाते हैं। पश्चिम बंगाल के क्षेत्र में सबसे ज्यादा जो है धान उत्पन्न होता है। अब हर घर में कहीं ना कहीं बोले रोटी के साथ चावल जरूर चाहिए, तो इसलिए आप अंदाजा लगा लो, क्वेश्चन कई बार बना है कि सबसे ज्यादा भारत में खाद्य कौन सी फसल है, तो उसका आंसर होता है चावल इंडिया में। तो याद रखना है खाने वाले में चावल आएगा, गेहूं दूसरे नंबर पर। धान में क्या है, जितनी भी पैदावार हो कि भैया और आजा और आजा, है ना, जितनी भी पैदावार हो तो कम कम ही लगता है किसान को कि भाई और आजा। गेहूं में क्या है, वीट का जो साइंटिफिक नेम है ट्रिटिकम एसाइटम, एस्टिवम। तो ट्रिटिकम का मतलब क्या है बताइए, जल्दी से बताइए, कोई ट्रिक लगेगी यहां पर। चलिए आगे देखते हैं। मटर, मटर का मतलब है पीजम सटाइवम। तो यहां पर दोस्तों कह रहा है कि पीजम, पी माने मटर होता है, है ना, पीजम। और पीजम से हम एक और ट्रिक लगा सकते हैं कि मटर जो है अपन खाएंगे वो पीस कर ही खाएंगे, पीस कर, क्लियर है। चना, चना देखिएगा सीजर, सीजर जो है एरिटनम, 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 है ना। जब भी हम चना खाते हैं वो कैसे, कैसे कैसे होता है? कट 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 होता है ना, तो यहाँ पर आप उस चीज को देख सकते हो, है ना, इस चीज को आप देख सकते हो। सरसों की बात करेंगे ब्रेसिका, तो ब्रेसिका की बात करें तो ब्रेसिका का मतलब है बरसाना। जब भी हम दोस्तों सरसों को खेत से लाते हैं तो उसको हम ऊपर से बरसाते हैं, जिससे उसकी मिट्टियां उड़ जाएं, धूलकण उड़ जाएं। तो इस चीज को आप याद रख सकते हो आसानी से। अब चलिए दोस्तों, यहां पर बायोलॉजी में कुछ हम चीजों को और जानते हैं। समय ये था, एक समय इस तरीके से आया, एक चेंजमेंट आया कि भाई अगर हमने देखा टेक्सोनॉमी का सिद्धांत आया, उन्होंने भाई अपने ग्रुप्स में बांट दिया। अरस्तु ने बोला कि सर मैं बा-, अ, बॉटनी में और जूलॉजी में चीजों को बांटूंगा, ठीक है, उन्होंने बांट दिया। लेकिन एक ऐसा वक्त आया जिसमें क्या हुआ कि जीवधारियों को पांच जगत में बांटने वाला भी आ गया। अब वो पांच जगत में बांटने वाला आया तो यार फिर बायोलॉजी जगत में क्या हुआ, हाहाकार मच गया और कहीं ना कहीं एक जबरदस्त इरा आया, समय आया और वो मान्य भी हुआ। तो चलिए आज इस वीडियो में हम जानते हैं, एक और स्लाइड देखेंगे इस वीडियो में। देखिए सबसे पहले लीनियस के बारे में दो तीन पॉइंट और जान लेते हैं। लीनियस ने वर्गीकरण प्रणाली की शुरुआत की थी और आधुनिक वर्गीकरण की नींव रखी, इसलिए इन्हें वर्गीकरण का पितामह कहा जाता है। कोई दिक्कत नहीं है, ये हमने ऊपर जाना। लेकिन नाम जब आ रहा है यहां पर, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन में बनेगा, इस बार आने की पॉसिबिलिटी है कि जीवधारियों को पांच जगत में बांटने वाला कौन व्यक्ति था, तो आंसर होगा विट्टिकर। याद रखना है विट्टिकर थे, यानी जीवों को पांच जगत में बांटने वाले कौन थे, विट्टिकर थे। बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत जबरदस्त तरीके से इस चीज को याद रखना है कि जब क्वेश्चन में पूछा जाए कि जीवधारियों को पांच जगत वर्गीकरण में कौन बांटा है, तो आंसर होगा विट्टिकर है। या पांच वर्गीकरण सिद्धांत में क्या-क्या है, तो ये रहा। अब ये क्या है, ये बला क्या है, इसको हम एक एक को समझते हैं और ज्यादा दिमाग नहीं लगाना है। फटाफट देखिए, मोनेरा, प्रोटिस्टा, पादप, कवक, जंतु। अब इन पांचों में बांट दिया तो समझ लो पूरी बायोलॉजी खत्म। तो लोगों को लगा कि अरे वाकई में वास्तव में जबरदस्त यार सिद्धांत दिया है, फालतू में जो है चार हजार पांच हजार सिस्टम में बांटने की जरूरत ही नहीं, मतलब पांच में ही सीमित कर दिया। और वाकई में यह सिद्धांत क्या हुआ, सफल हुआ। जैसे मोनेरा में क्या रखा गया, मोनेरा में रखा गया प्राकैरियोटिक जीव। ये प्राकैरियोटिक जीव क्या होते हैं, प्राकैरियोटिक और यूकैरियोटिक को हम अच्छे से अगली वीडियो में समझेंगे, लेकिन अभी हम केवल इतना बता दे रहे हैं प्राकैरियोटिक जीव जैसे, यानी ये क्या होते हैं, एक कोशिकीय होते हैं। मोनेरा में केवल एक कोशिकीय जीवों को रखा गया है। किसने रखा है, विट्टिकर ने रखा है, जैसे जीवाणु, जैसे वायरस। तो दोस्तों अगर क्वेश्चन में आ जाए कि ये बताओ जीवाणु कैसा है, एक कोशिकीय है या दो कोशिकीय, तो आपका आंसर होगा सर एक कोशिकीय है। मोनेरा में कौन से कोशिकीय हैं, तो आंसर होगा एक कोशिकीय है। मोनेरा में क्या है, मोनेरा में क्या है, प्रोकैरियोटिक जीव रखे गए हैं। प्रोकैरियोटिक जीव कौन है सर, एक कोशिकीय है।
प्रोटिस्टा क्या है? प्रोटिस्टा में एक कोशिकीय और यहां पर कॉमा लगा के बहुकोशिकीय, याद ये रख लेना है। मोनेरा और प्रोटिस्टा दोनों अलग हैं। मोनेरा में केवल एक कोशिकीय कंडीशन है और प्रोटिस्टा में क्या है, यूकैरियोटिक जीव आएंगे, इसमें प्राकैरियोटिक जीव आएंगे, इसमें एक कोशिका होगी, इसमें एक कोशिका और बहुकोशिका दोनों होंगी, जैसे युगलिना, जैसे परजीवी आदि। इस चीज को आपको याद रखना है। अब बात आती है दोस्तों पादप की। पादप आप समझ ही रहे होगे प्लांट से है। इसमें सभी प्रकार के पेड़ पौधे, इसमें सभी प्रकार के पेड़ पौधे, शैवाल, जितने भी पुष्पीय तथा अपुष्पीय पौधे हैं, यानी पुष्प देने वाले पौधे हैं, अपुष्प देने वाले पौधे हैं, ये सभी रंगीन जो है बहुकोशिकीय जीव हैं। पादप जो होते हैं, प्लांट जो होते हैं, वो कैसे हैं, बहुकोशिकीय हैं। तो क्वेश्चन में हमेशा आ सकता है कि पादप कौन से होते हैं, एक कोशिकीय, दो कोशिकीय, बहुकोशिकीय, तो आंसर बहुकोशिकीय। प्रोटिस्टा में क्या है, यूकैरियोटिक। मोनेरा में क्या है, प्राकैरियोटिक। और कवक दोस्तों और जंतु बहुत सिंपल है। कवक में क्या हुआ, इसमें यूकैरियोटिक तथा परपोषित जीव इनके अवशोषण द्वारा पोषण होते हैं। ये परजीवी या मृत परजीवी होते हैं। मतलब क्या है कि कवक आप देखते हो कि जब दीवार में क्या होती है, नमी आ जाती है, तो जब नमी आ जाती है दोस्तों तो कहीं ना कहीं हम ये देखते हैं कि उनका अवशोषण, जब तक उसमें नमी नहीं आती है, जब तक उसकी जो है सीलन नहीं आती है, तब तक क्या, तब तक वो अवशोषण नहीं करते हैं। जैसे ही सीलन स्टार्ट हो जाती है वो अवशोषण करने लगते हैं, अब्जॉर्वेशन करने लगते हैं। और ये होते कैसे हैं कवक, ये होते हैं फंगी दोस्तों, होते हैं परजीवी और मृत परजीवी दोनों होते हैं। जंतु की बात करते हैं, ये सभी जीव बहुकोशिकीय उपभोक्ता होते हैं, ठीक है ना। तो यहां पर आपको याद रखना है, यह भी आपको बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है कि जंतु किस श्रृंखला में होते हैं, एक श्रृंखला में या दूसरी श्रृंखला में, नहीं एक कोशिकीय होते हैं या बहुकोशिकीय होते हैं। इस चीज को भी आपको भूलना नहीं है। तो भैया ये बता दो कि बहुकोशिकीय हैं जंतु या एक कोशिकीय हैं, तो याद रखना है ये सभी जीव जंतु बहुकोशिकीय होते हैं, ठीक है। हाँ जी, बहुत बढ़िया, क्या बात है। अब दिमाग में आता होगा कि सर ये उपभोक्ता क्या लिखा है, ये ये सर उपभोक्ता इसलिए है कि जंतु कभी भी उत्पादक नहीं होते, जंतु हमेशा खाते हैं दूसरे का, इसलिए इनको उपभोक्ता कहा जाता है। और इन्हीं की वजह से इनको मेटाजोआ, यहां मेटा लिख लेना, मेटाजोआ कहा जाता है। जैसे, जैसे एक हाइड्रा होता है, मछली होती है, उभयचर होता है, स्तनधारी जितने भी आते हैं, ये सभी जीव जंतु में आ जाएंगे। मेरी बात समझ रहे ना? तो जंतु हमेशा उपभोक्ता होते हैं, ये खाते ही हैं, कभी भी उत्पादक नहीं हो सकते, क्योंकि उत्पादक हमेशा पेड़ पौधे प्लांट होते हैं, ये उत्पादक होते हैं, ये उपभोक्ता होते हैं।
तो ये स्लाइड बहुत कठिन स्लाइड है। इन पांचों को अगर आपने याद कर लिया कि मोनेरा में क्या है प्राकैरियोटिक, प्रोटिस्टा में क्या है यूकैरियोटिक, पादप में क्या है बहुकोशिकीय पादप है, जंतु कैसे हैं बहुकोशिकीय हैं, कवक कैसे हैं दोस्तों यूकैरियोटिक तथा जो है क्या है परिपोषित जीव है। मेटाजोआ किसको किसको कहा जाता है? तो जंतु की श्रेणी में आने वाले को हम मेटाजोआ कहेंगे। ये चीजें आपको याद रखनी पड़ेंगी मेरे लाल। तो दोस्तों यहां पर ये सारी चीजें हमने कितने स्लाइड में देखी हैं, पांच छह छह स्लाइड में देखी हैं। हम आज इस वीडियो में केवल इतना रखते हैं, नीचे आपको लिंक मिल जाएगी, वन टू थ्री फोर फाइव करके सारे नोट्स आप बना सकते हो। टेलीग्राम ग्रुप पर पीडीएफ प्राप्त करने के लिए टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करें। हर बहन हर भाई चैनल को सब्सक्राइब करें तभी जब आपको लगता है कि हम पूरी तरीके से नोट्स पूरी तरीके से हम अच्छी तरीके से स्टडी कर पाएंगे। Love you guys, thanks for watching video GURUJI WORLD EXAM STUDY. वंदे मातरम, इंकलाब जिंदाबाद, जय हिंद।